जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है थर्टीन दिसंबर यानी सोमवार, मतलब UPSC prelims को अभी पाँच महीने और चौबीस दिन ही बचे। मुद्दा यह है कि यस्टरडे रविवार ट्वेल्थ दिसंबर और आज सोमवार थर्टीन दिसंबर इंडियन एक्सप्रेस में एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या थी? कुछ खास काम की चीज़ें नहीं थी, इधर उधर की छोटी छोटी सब एनवायरनमेंट के कुछ black-necked stork और फिर invasive species insect, Buxa tiger reserve में शेर पाया गया, बाघ पाया गया, प्राइम मिनिस्टर मोदी का अकाउंट हैक हुआ, झारखंड में मॉब लिंचिंग के खिलाफ कानून बन रहा है वगैरह। मतलब ठीक है, कुछ थे समाचार, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटी मोटी चीज़ें नहीं थी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये वीडियो इधर ही बंद कर दो और इसके टेक्स्ट अपडेट आप पढ़ लो दस मिनट में from my Telegram channel Mrunal O R G, तो भी खेल ख़त्म हो जाए। खैर मेरी मजबूरी है तो ये वीडियो खींचने के लिए करते हैं कुछ। हाँ, तो आप जानते हैं हर सोमवार रात आठ बजे Mrunal's Monday current affairs test series twenty question होते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, free unlock code Mrunal dot O R G. तो हर सोमवार रात आठ बजे वो टेस्ट होती थी। ऐसा चौथा राउंड जो हुआ उसमें क्या नतीजा आया? एक प्रश्न था धोलावीरा के बारे में, वो यूनेस्को की लिस्ट में शामिल हुआ और वो इंडस वैली सिविलाइजेशन या हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा था। उसके फैक्टॉइड्स हमने कुछ हफ्तों पहले पढ़े थे। तो ये सब एंशिएंट मिडिवल में याद करके जाना चाहिए। इसमें थर्टी फाइव परसेंट लोगों के आंसर करेक्ट हुए, मतलब सिक्सटी फाइव परसेंट लोग उन्होंने गलती की नहीं होनी चाहिए। फिर ये एक प्रश्न था ओनाके ओबावा जयंती, वो कौन से स्टेट में मनाई जाती है? याद करो कुछ दिनों पहले हमने पढ़ा था, वो ऐसी कोई महिला योद्धा थी, वो शायद हैदर अली और मैसूर की सेना से उन्होंने ये कर्नाटक में अपने साम्राज्य को बचाने की कोशिश की थी। तो वो वाली चीज़ थी कर्नाटक, असम में नहीं, तमिलनाडु में नहीं, गुजरात में नहीं, कर्नाटक में। अब वैसे मैं हिस्ट्री नहीं पढ़ा था और इसके आगे वाला जो प्रश्न था उसमें मेरा गलत हो जाए, लेकिन ये तो मेरा पक्का गलत नहीं होता, मुझे ये याद था, तो आपको भी याद होना चाहिए। ऐसी बड़ी बड़ी चीज़ें जो न्यूज़ हेडलाइन में, एक्सप्लेन सीरीज़ में, इंडियन एक्सप्रेस में आती रही या द हिंदू में आते रहे। सो फिफ्टी एट परसेंट लोगों का करेक्ट, तो बाकी सब लोग क्यों गलती कर रहे हैं? फिर ऐसा ही एक और उसी के साथ जुड़ा समाचार था, ये केलाड़ी चेन्नम्मा, अबक्का रानी, कित्तूर चेन्नम्मा, ये सब का क्या योगदान था कुछ मिडिवल हिस्ट्री में, कुछ फ्रीडम स्ट्रगल में। आजकल हम पाते हैं UPSC प्रीलिम में फ्रीडम फाइटर्स के नाम पर जो लेस पॉपुलर, लेस फेमस हैं उनके बारे में भी पूछा जाता है। So you need to be familiar, ये भी सब रट के आना था, सिर्फ फोर्टी सिक्स परसेंट लोग करेक्ट कर पाए। सीबीआई, उसकी स्थापना कौन से कानून से हुई? सीबीआई एक्ट से नहीं हुई, Delhi special police establishment act ऐसा कुछ था। और हमने पढ़ा था वो एक्सप्लेन सीरीज इन पॉलिटी कि किसी स्टेट में वो जाके इंक्वायरी करना चाहता है तो उससे पहले स्टेट गवर्नमेंट की मंजूरी लेना जरूरी है। तो दूसरा स्टेटमेंट कहता है it does not require any consent from the state government during investigation. तो वो दोनों ही वाक्य गलत थे। So answer will be what, none of the above are correct. तो ये भी मतलब रटी रटाई चीज़ें जो चर्चा में रही थी both for prelims as well as for mains. Mains में कैसे उपयोगी, वो कॉम्बेटेटिव फेडरलिज्म, ये पंजाब, वेस्ट बंगाल वगैरह राज्यों के साथ जो यूनियन गवर्नमेंट की बंद नहीं रही है अलग अलग मामलों पे, चाहे वो बीएसएफ का अधिकार क्षेत्र हो, जुरिस्डिक्शन, या ये सीबीआई की इंक्वायरी हो या कुछ और मामले, फार्म लॉ से लेकर वाटर शेयरिंग से लेकर टैक्स डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर नीट एग्ज़ाम से लेकर अलग अलग स्टेट के साथ यूनियन गवर्नमेंट के अलग अलग प्रॉब्लम्स चलते रहते हैं। तो ये भी याद होना चाहिए 41% लोगों का ही क्यों करेक्ट हो रहा है। जो लास्ट mains एग्ज़ाम हुई उसमें mains पेपर टू में पूछा कि भारतीय लोगों का विदेशों में उनकी पॉलिटी, एडमिनिस्ट्रेशन वगैरह में क्या योगदान है, because mains paper two में Indian diaspora is a part of syllabus, तो थोड़ा बहुत हमें पता होना चाहिए। तो उसी से इंस्पायर होकर मैंने ये पूछा था भारतीय मूल की कितनी महिलाओं ने स्पेस में एस्ट्रोनॉट के रूप में वो गए हैं। शिरीषा बंदाला वो लेटेस्ट न्यूज़ में थी, मेरे ख्याल से वर्जिन गैलेक्टिक वाली फ्लाइट में वो गई थी। कल्पना चावला और सुनीता विलियम्स वो पहले गए थे। तुलसी गब्बार्ड तो पहला वो इंडियन ओरिजिन की महिला नहीं है, उसने हिंदू धर्म है लेकिन वो हवाई जो कि अमेरिका का एक स्टेट है वहाँ की पॉलिटिशियन है, she is not a astronaut. So fourth is wrong, तो उस हिसाब से वन टू थ्री करेक्ट। खैर ये क्विज में ट्वेंटी क्वेश्चन दो दो मार्क के मतलब चालीस मार्क का स्कोर बने, तो जिनके हाईएस्ट मार्क आए उन सबको बधाई। भाई अजय, अनेश, आदित्य, माला, संजय, वैभव, रश्मि, Mrunal, अंकुर, आकाश, नीलांशु, दिनेश, गौरव, राहुल, और इनसे नीचे भी जिनके एटलीस्ट फोर्टी में से ट्वेंटी या उससे ज़्यादा मार्क्स का स्कोर बन रहा है उन सबको बधाई। आज रात भी ऐसी टेस्ट है, हर सोमवार को होती है, so stay tune for that. इसके अलावा ये Unacademy में रविवार सुबह ग्यारह बजे एक होती है कॉम्बैट सीरीज, उसमें भी अलग-अलग प्राइजेस होते हैं और साथ ही साथ बड़े-बड़े डिस्काउंट दिए जाते हैं जिन लोगों के अच्छे नंबर आए। So that is UPSC combat. सोमवार रात को ये मेरी टेस्ट होती है, हालांकि उसमें कोई इनाम नहीं होते, लेकिन आप अपना रिवीजन के लिए ट्राई कर सकते हैं। मंगलवार सुबह वो हिस्ट्री में प्रतीक सर की हिस्ट्री की स्टैटिक क्विज होती है, ये सब आप दे सकते हैं। ये वाला रजिस्ट्रेशन लिंक है, फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal.org। खैर अभी मुद्दे पर आते हैं कि आज और कल संडे एंड मंडे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या थी। एनवायरनमेंट बायोडाइवर्सिटी में ये black-necked stork, काली गर्दन वाला ये पक्षी, अब वो किधर पाया जाता है और क्या है आईयूसीएन स्टेटस और वो सब दिया है, आराम से पढ़ लेना। देखिए UPSC प्रीलिम को पाँच महीने चौबीस दिन बाकी है, तो हमेशा ये स्ट्रेटेजी होनी चाहिए कि जो चीज़ हम लोग दस मिनट में पढ़ के ख़त्म कर सकते हैं तो बीस मिनट का वीडियो नहीं होना चाहिए। सो गो थ्रू that. ऐसा ही एक और मामला है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में, इंडोनेशिया से आया कुछ इंसेक्ट यानी इन्वेजिव स्पीसीज, उसने आतंक मचाया और ये मिर्ची की सारी फसल को बर्बाद कर रहा है। ये वाली चीज़ Thrips पार्विस्पिनस, या जिसको टोबैको थ्रिप्स भी कहा जाता है। तो ये सभी चिली भी नहीं, ड्रम चिली तो मिर्ची की फसल को भी बर्बाद करता है, ड्रम स्टिक जो सांभर में डाली जाती है उसको भी, कॉटन की क्रॉप को भी बर्बाद कर रहा है। और ये ज़्यादा बर्बाद इसलिए कर रहा है क्योंकि वहाँ के किसान जो ज़रूरत से ज़्यादा एक्सेसिव पेस्टिसाइड यूज़ करते थे, तो ये जो इंसेक्ट है उसमें इम्यूनिटी रेजिस्टेंस डेवलप हो गया, तो अभी उस पर वो जहरीली कीटनाशक दवाई भी छिड़को उसको कुछ खास असर नहीं होता, वो एक्समैन जैसा म्यूटेंट बन गया है। फिर एनवायरनमेंट बायोडाइवर्सिटी में वेस्ट बंगाल का Buxa Tiger Reserve, वहाँ तेईस साल बाद बाघ पाया गया। फिर Economy, डिजिटल पेमेंट और उसमें क्रिप्टो करेंसी और बिटकॉइन, उसमें क्या चुनौती हम पहले भी पढ़ चुके हैं। लेटेस्ट कंट्रोवर्सी क्या हुई, प्रधानमंत्री मोदी का ट्विटर अकाउंट हैक हो गया और हैकर ने वहाँ से ऐसा मैसेज डाला कि Indian government Indian government has officially adopted bitcoin as legal tender, जो कि सरासर फेक न्यूज़ है। लीगल टेंडर का मतलब कि भारत के अंदर आपने जो लोन लिए हो एसबीआई वगैरह से, उसको आप चुका हुआ और एसबीआई वाला बिटकॉइन में एक्सेप्ट कर लेगा, या आप ये चाय पीकर या नाश्ता करके जो होटल वाले को दे रहे हो तो वो भी बिटकॉइन एक्सेप्ट करेगा। ऐसा तो अल साल्वाडोर में हुआ है, भारत में नहीं हुआ है और होने वाला भी नहीं है। सरकार मैक्सिमम ये कहेगी कि bitcoin will be a financial asset जिसके बाइंग सेलिंग पर, जैसे शेयर बॉन्ड के बाइंग सेलिंग पर प्रॉफिट पर कैपिटल गेन्स टैक्स लगता है, ऐसा कुछ लगे। ये मुद्रा करेंसी नोट के रूप में तो नहीं अपनाने वाले। लेकिन हैकर ने ऐसा क्यों करवाया होगा, सोचिए। ये बिटकॉइन में मास हिस्टेरिया, सामूहिक पागलपन चल रहा है, तो हैकर ये करेगा पहले से ही वो बिटकॉइन खरीद के रखे और उसके बाद ऐसी फेक ट्वीट चलाए तो जो कुछ इन्वेस्टर हैं वो भी कि चलो अब तो बिटकॉइन खरीदते हैं, ये तो लीगल टेंडर बन गया। तो उसने पचास हज़ार डॉलर में हैकर ने खरीद के रखा हो, इन सबको वो sixty thousand, ninety thousand dollar में बेच के भाग जाए। तो ये सब दिखाता है। और उसे पकड़ना भी मुश्किल, क्योंकि हम जानते हैं बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी उसके ट्रांजैक्शन को ट्रेस करके उस आदमी को पकड़ना मुश्किल होता है। So therefore it is creating challenges for the economy, cyber security, money laundering, terror finance, बहुत सारी चीज़ें। Economy में एक और मुद्दा ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और उसमें माल न्यूट्रिशन। तो पाया गया कि वो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, उसमें कर्नाटक के कुछ जिलों में विद्यार्थियों में कुपोषण बहुत ज़्यादा है। तो राज्य सरकार ने सोचा उनको वो मिड डे मील में अंडे देते हैं, लेकिन फिर कुछ रिलीजियस ग्रुप विरोध कर रहे हैं कि नहीं ये गलत है वगैरह वगैरह। फिर उसमें कुछ और आएगा तो देखेंगे। फिर एथिक्स, अब एथिक्स में कुछ समाचार थे। सीबीएसई ने पहले भी कंट्रोवर्सी में आया था, एक वो प्रश्न पूछा था कि गुजरात में जो 2002 के दंगे हुए उस वक्त किसकी सरकार थी। अब एक और कंट्रोवर्सी, उसने कॉम्प्रिहेंशन पैसेज पूछा किसी एग्ज़ाम में, और वो पैसेज के अंदर जिस्ट ऐसा था कि ये जो महिला सशक्तिकरण के नाम पे महिलाएँ अपने पति की बात नहीं मानती, इसलिए बच्चे अपनी मम्मी की बात नहीं मानते, क्योंकि वो देखते मेरी मम्मी मेरे पापा की बात नहीं मान रही वगैरह। तो वो सब के चलते सब कंट्रोवर्सी चल रही है, सीबीएसई ने बोला है कि उसको देखेंगे वगैरह। खैर उसका सेपरेट वीडियो एथिक्स में अलग से बनाऊंगा। उसी तरह मनु संघवी, जो अभिषेक मनु संघवी जो कि कांग्रेस के एक लीडर हैं और सुप्रीम कोर्ट के लॉयर भी, वो लॉयर के रूप में कुछ ऑनलाइन गैम्बलिंग ऐड के बारे में केस लड़ रहे हैं और साथ ही साथ पार्लियामेंट में भी उसके साथ जुड़े कुछ ऐसे प्रश्न पूछ रहे हैं जिससे कुछ क्रिटिक्स का कहना है कि ये एक कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, हितों का टकराव है। वो क्या है, वो एथिक्स का अलग वीडियो बना के फिर देखेंगे जब ऐसे और ज़्यादा मामले आ जाए। फिर पॉलिटी, अब पॉलिटी में झारखंड में एंटी मॉब लिंचिंग बिल बन रहा है, तो भीड़ द्वारा जो वध किया जाए या फिर कि भीड़ द्वारा किसी व्यक्ति को परेशान किया जाए, उसको रोज़ जहाँ रहता हो उधर परेशान किया जाए, तो उसके खिलाफ सजा होगी, जुर्माना होगा, minimum twenty five lakh rupees of penalty, और फिर वो पेनल्टी रिकवर करने के लिए वो क्रिमिनल्स के मकान संपत्ति बेच के पैसा रिकवर हो, ऐसा कानून बन रहा है झारखंड में। फिर एक एक्सप्लेन सीरीज है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी एक्ट, उसमें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उसको डेजिग्नेट करते हैं सभी केंद्रीय विश्वविद्यालयों के विजिटर के रूप में। तो विजिटर के रूप में वो कॉन्वोकेशन पदवीदान समारोह में जाएंगे, उसके जो चांसलर हैं उसको नियुक्त करेंगे वगैरह चीज़ें। और सिमिलरली गवर्नर भी राज्य की सभी यूनिवर्सिटी के चांसलर कुलपति माने जाते हैं, लेकिन उधर केरला में टकराव चल रहा है उसकी सब सीएम और गवर्नर के बीच की पॉलिटिकल इंटरफियरेंस है, वो सब हमने देखा था। पेज एट एंड नाइन आज सोमवार के न्यूज़पेपर में कॉलम थे, काबुल मतलब वो तालिबान के साथ अपनी नीति, फिर वो ओमिक्रॉन वायरस और डब्ल्यू एच ओ कैसे हैंडल कर रहा है, क्रिप्टो करेंसी के नुकसान, ग्रीन नंबर प्लेट, मतलब <clears throat> इलेक्ट्रिक व्हीकल को भारत में अपनाए तो क्या चुनौती है, रिचार्जिंग स्टेशन नहीं है, उसके सब जो रिप्लेसमेंट की बैटरी आती है वो महंगी आती है, और वो रिचार्जिंग अगर थर्मल इलेक्ट्रिसिटी से किया जाए तो कोयला जलाकर प्रदूषण तो हो ही रहा है वगैरह चीज़ें वो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो कुछ नया जोरदार नहीं था, आप अगर इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं तो ये सब पढ़ सकते हैं, otherwise nothing new under the sun, जो हम 250 वर्ड्स में लिखने के लिए अपने पास ऑलरेडी मौजूद नहीं है। फिर इंटरनेशनल रिलेशन डिफेंस, तो याद करो कुछ दिन पहले ऐसा प्लान था कि 26 जनवरी परेड में बिम्स्टेक ग्रुप के सब प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को बुलाएंगे, जैसे बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, नेपाल, भूटान। लेकिन पता चला वो लोग आने में मना कर रहे हैं या प्लान शेड्यूल बन नहीं रहा है। तो अब सरकार ये सोच रही है कि सेंट्रल एशिया के ये अलग अलग जो देश है, कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ये सब के प्रेसिडेंट्स को बुलाया जाए, क्योंकि इससे फ़ायदा क्या होगा, उनके साथ अपनी अच्छी रिश्ता हो तो सेंट्रल एशिया के रूट से हम लोग यूरोप में कुछ एक्सपोर्ट करना चाहते हो, या वहाँ से ये एनर्जी गैस पाइपलाइन खींचना चाहते हो, या उनकी मदद से ये तालिबान को थोड़ा कॉर्नर करना चाहते हो, तो हमें सुविधा रहे।
अफगानिस्तान से थोड़ा आगे बढ़े मिडल ईस्ट की तरफ, तो 2020 में अमेरिका के प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक अब्राहम अकॉर्ड्स करवाए थे। वो ऐसा कि इसराइल के अपने सब पड़ोसी देशों के साथ रिश्ते सामान्य हो, जिसमें ये यूएई, बहरीन, सूडान, मोरक्को, उन लोगों ने इसराइल को देश माना है और उसके साथ डिप्लोमेटिक टाइज, उनकी एम्बेसी खोलने दे, वो सब काम हो रहा है। तो उसी के कंटिन्यूएशन में इजरायली पीएम यूएई की यात्रा पे जा रहा है, जो कि मतलब इतिहास में पहली बार हो रहा है। हालांकि हमारा मुद्दा क्या है, issues affecting Indian interest. Yes, this is issue affecting Indian interest, क्योंकि मिडल ईस्ट में ये जो सब देश होते हैं, एक तरफ ये सब Islamic countries and other side ये इसराइल, तो दोनों के साथ दोस्ती बरकरार रखने में भारत को कई बार कुछ चुनौती आती है। So now if they normalise the ties with each other, that is good for India. फिर वेपन्स और डिफेंस में पीनाका वो क्या है, multi barrel rocket launcher system है। और संत क्या है, एंटी टैंक मिसाइल है, stand off anti tank missile Sant जो हेलीकॉप्टर से छोड़ी जाती है, उसका परीक्षण चल रहा है। फिर places in news, person in news में ढेर सारे हैं सब, भारत के और भारत के बाहर भी। Kashi Vishwanath corridor, volcanic eruption, Caledonia France से अलग होना चाहता है, फिर कुछ नया स्पोर्ट्स में जीता, कुछ अपॉइंटमेंट हुआ, किसी की डेथ हुई, ये सब नॉन IAS एग्जाम के लिए आप देख लेना, सब आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल Mrunal डॉट Mrunal जी। और जब ये ज़्यादा माल जमा होता है तो मैं एक्सेल फाइल में पीडीएफ फाइल बना में बनाकर अपलोड करता हूँ। So this was the current affairs for yesterday and today. See you next time. और बाकी रात को तैयार हो जाइए Mrunal's Monday current affairs test series, जिसका लिंक और वो सब है डिस्क्रिप्शन में।